चलिए जानना चाहेंगे कि आखिर क्या जंता की सुवीदाओं को ध्यान में रखते होए यहां से धरना उठाया जा रहा क्या स्टेटेजी होगी अगली नी से जानते जी सर पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवात है कल भी आपने इस पूरे मुद्धे को कवर किया आज लगातार कोई दो गहंटे तक ये प्रोटेस्ट एक पीस्फुल प्रोटेस्ट जमू में हुआ आज लेकिन उसके बाद आप ये प्रोटेस्ट यहां कंकिलूड किया जा रहा ह है तमाम लोग जो यहां आज आए थे उन्होंने यही फैसला किया है कि रोड को खोल दिया जाएगा ताके जंता को जो इस वक्त रोड बंद होने की वराबलम प्राबलम आ रही है उससे लोगों को नजात मिल सके और ये सारे लोग वापिस जहां पर कल डिमूलेशन हुई ह जहां पर लोग सारे बैठे हुए हैं वहीं गर पे जाएंगे और वहीं फर्दर कोर्स आफ एक्शन क्या होगा ये पूरी बलादरी ये जितने लोग आए हुए हैं वो सब मिल कर तैक करेंगे कि फर्दर कोर्स आफ एक्शन क्या होगा प्रोटेस्ट कैसे होगा या जडिये ने जो पुलीस करम चाली थे नोंने बहुत अच्छे से योगदान दिया और आज भी उनने प्रौपर एसिस्टेंस किया और इस तरीके के प्रोटेस्ट होने चाहिए पूरा पॉलीस का योगदान इसी तरीके से होना चाहिए ताकर लोग क्यूंकि इस देश के अंदर लोगों को हक है अपनी बात रखने का पीसफुल प्रोटेस्ट करने का भी हक है और वो हक लोगों को अक्सिसाइज करना भी है और अगर उन्होंने किया है उसको पीसफुली आज काम्याब हुआ है आप देखें कि जिस तरीके से जेडिये ने तबाही कर दी रातों रात आके एक लोगों के लिए एक कानून दूसरे के लिए दूसरे कानून गरीबों के लिए एक कानून अमीरों के लिए दूसरा कानून आप देख रहे हैं कि पिला पंजा आखिर चला तो किसके गर पे चला करीब के गर पे चला तो इस तरीके के साथ कोई नोटी सर्व नहीं किया गया गोट की आडर को इंप्लीमेंट नहीं किया गया उसके बावजूद ऐसा किया अब यह प्रोटेस्ट कंक्लूड हो रहा है आप देखिए हमारी माएं बेने तो जोहां किस तरीके से रोडों के ऊप रहेगा यह जिस जगापा डिमोलिश होई वही जाकर पूरी अगली स्ट्रेटर्जी बनाई जाएगी चलिए हम समय समय पर आपको अपडेट भी देते रहेंगे अगला इनका क्या कोर्स अफेक्शन रहेगा फिल आपने कमेंट दूर कमेंट बाक्स में दीजी इस वीडिय किजी जूड़े विया से हमार सा अगले अपडेट के लिए जाहिं जबर